मैं उस भारत की संतान हूँ जो अखंड सनातन साम्राज्ञी है। वीरता की वसुंधरा, शांति का शंखनाद और मानवता का अंतिम सहारा है। संघर्षों की प्रचंड अग्नि में जलकर भी प्रेममयी गंगा की शीतल धारा है। मैं उस भारत की संतान हूँ जो अग्नि सा शौर्य, धरती सा धैर्यवान, फिर भी भूमि सा बलवान है। मैं उस भारत की संतान हूँ जो युग युग में सकल विश्व की मार्गदर्शक महाशक्ति मही महान है। प्रणाम। उत्कृष्ट कलाओं की भूमि Sambalpur Odisha से मैं सौरभ षडंगी, एनएसएस वॉलंटियर, संसद भवन के सेंट्रल हॉल में विराजित सभी महानुभावों का अभिवादन करता हूँ, नमस्कार करता हूँ। मेरी मातृभूमि भारत मानव सभ्यता के दस सहस्राब्दियों के लगभग सभी कालखंड में विश्व भर की मार्गदर्शक महाशक्ति रही। इसी शक्तिपुंज में आनंद भवन प्रयागराज में जन्मी दुर्गामती आयरन लेडी पुकारी गई पंडित जवाहरलाल नेहरू जी की सुपुत्री श्रीमती इंदिरा गांधी जी। सूचना एवं प्रसार मंत्रालय तदुपरांत देश के प्रथम महिला प्रधानमंत्री के रूप में उनके दीर्घ कार्यकाल में पाकिस्तान के विरुद्ध 1971 में भारत की ऐतिहासिक विजय, सफल न्यूक्लियर टेस्टिंग, ग्रीन रिवॉल्यूशन, 14 बैंकों एवं उद्योगों का राष्ट्रीयकरण उनके कुछ सर्वोत्तम उदाहरणों उदाहरणों में से एक हैं, जो उन्हें समग्र विश्व के सबसे शक्ति संपन्न महिलाओं की सूची में शामिल करते हैं। पश्चिम Odisha का एक प्रसंग आता है जब 26 जनवरी की परेड के समय तत्कालीन प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी जी ने लोक नर्तकी डालखाई नृत्यांगना श्रीमती गुरुबारी मिर्धा के साथ लोक नर्तन कर उस लोक कलाकार का उस लोक कलाकार को सम्मान नवाजा था। गांधी जी ने लोक नर्तकी डालखाई नृत्यांगना श्रीमती गुरुबारी मिर्धा के साथ लोक नर्तन कर उस लोक कलाकार का उस लोक कलाकार को सम्मान नवाजा था। भारतीय पारंपरिक वेशभूषा व संबलपुरी साड़ियों में सुशोभित हमारी इंदिरा गांधी जी इस देश की दुर्गामती तो हैं ही, साथ ही इंदिरा का एक और अर्थ निकलता है लक्ष्मी। श्रीमती इंदिरा जी इस भूमि की लक्ष्मी, दुर्गामती व आयरन लेडी हर रूप में सार्थक करती हैं। मेरी माँ से मैंने जो सीखा कि माता और मातृभूमि का कभी धन्यवाद नहीं किया जाता, क्योंकि धन्यवाद माता के लिए बहुत छोटा शब्द है। मातृभूमि को सदा पूर्ण कृतज्ञता और निष्ठा के साथ वंदन किया जाता है, अपने आप को अर्पण किया जाता है। कुछ ऐसी ही जीवन शैली रही इंदिरा गांधी जी की, जिन्होंने अपने अदम्य साहस, दृढ़ संकल्प निष्ठा से समग्र विश्व को भारतीय नारियों के शक्ति का प्रदर्शन दिया और एक उत्कृष्ट महानुभाव के रूप में आज भी हम सभी के बीच प्रेरणा का स्रोत हैं।
इन महानुभाव को मेरा शत शत नमन एवं मैं पुष्प श्रद्धांजलि अर्पण करता हूँ।